Hello friends, welcome to our channel. Friends, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डीएलएड प्रशिक्षुओं से रिलेटेड कुछ अहम बातें और ये बातें क्यों उठ रही हैं भर्ती को लेकर, सारी बातें बहुत ही सेपरेट तरीके से जानेंगे। साथ ही बैक प्रशिक्षुओं से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आप सभी को जाननी चाहिए। और फ्रेंड्स, टेट या फिर सीटेट अगर आप इस बार क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं तो आप सभी के लिए एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है। चलिए सबको जानेंगे इस वीडियो में। जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको शेयर कर दीजिए। सबसे पहले आप जैसे ही नीचे आएंगे तो आप यहाँ देखिए, ये I hope कि आपने ई पेपर देख लिया होगा, जिसमें ये मेंशन किया गया है कि अप्रैल मई में मिल सकती है उत्तर प्रदेश के छात्रों को nyi shikshak bharti की सौगात। हालांकि फ्रेंड्स, आपने पहले भी एक न्यूज़पेपर में ये आ, देखा होगा कि सिपाही प्लस शिक्षक भर्ती जल्द ही आप सभी को देखने को मिलने वाली है और प्रथम कैबिनेट जब मीटिंग होगी तो उसमें कुछ अहम फैसले लिए जाएंगे। हालांकि अभी तक तो फ्रेंड्स जो भी प्रक्रिया होनी है वो 25 को होनी है, तो अभी तक तो ऐसी कोई प्रक्रिया हुई नहीं है। और रही बात फ्रेंड्स, ये जो भी खबरें आ रही हैं ओनली अभी ई पेपर में है, शासन की तरफ से अभी इसमें कुछ भी प्रक्रिया को आप कह सकते हैं मतलब शुरू नहीं किया गया है, ठीक है। और साथ ही फ्रेंड्स ये भी बताया गया था कि 17,000 से अधिक पोस्ट भी आप सभी को मिलने वाले हैं। तो ये सब कुछ जो है अभी तक पेपर में है, अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है। और रही बात अप्रैल मई, तो फ्रेंड्स सबसे पहली बात देखिए, हो सकता है कि आप सभी को सूचना मिल जाए अप्रैल मई तक, लेकिन भर्ती कहीं ना कहीं जिस तरह से प्रक्रियाएं चल रही हैं, आगे आपके टेंडर की प्रक्रियाएं होंगी और भी जो भी प्रोसेस है उससे रिलेटेड होगा, तो थोड़ा देरी तो लगेगा ही। अब देखिए यहाँ दिक्कत क्या आ रही है, जो भी डीएलएड के प्रशिक्षु हैं, खासकर डीएलएड 2019-22 के प्रशिक्षु जिनका फोर्थ सेमेस्टर कंप्लीट हो गया है, वो भी डर रहे हैं, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, nyi shikshak bharti में शामिल होने के लिए आप सभी को आपका चारों सेमेस्टर पूरा मतलब एक भी बैक नहीं रहना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप टेट या फिर सीटेट क्वालिफाई हैं तभी एलिजिबल होंगे nyi shikshak bharti के लिए। अब यहाँ दिक्कत क्या आ रही है कि फोर्थ सेमेस्टर प्रशिक्षु पास है, लेकिन आप सभी का बार बार ये कमेंट्स आ रहा है कि हमारा एक सब्जेक्ट में बैक लग गया है तो क्या हम इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो सबसे पहली बात, अगर आपका एक सब्जेक्ट में बैक लग गया है, nyi shikshak bharti आ गई है, फॉर्म फिलअप के लास्ट डेट तक जो है आप सभी बैक क्लियर नहीं कर पाए या फिर उसका रिजल्ट नहीं आया, तो फ्रेंड्स आप nyi shikshak bharti के लिए एलिजिबल नहीं है, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आपका एग्जाम कंडक्ट करा दिया जाता है, आप सभी का रिजल्ट आ जाता है, तो बिल्कुल आप सभी एलिजिबल हैं nyi shikshak bharti के लिए। तो जिन भी प्रशिक्षुओं का फोर्थ सेमेस्टर में बैक लगा है फ्रेंड्स, आप सभी अपनी तैयारी करिए। आपकी परीक्षा 15 अप्रैल के बाद कभी भी कंडक्ट कराया जा सकता है और उम्मीद यही है कि जल्द से जल्द पीएनपी जो है जैसे ही बोर्ड्स के एग्जाम ख़त्म होते हैं आपकी डेट शीट जारी कर दी जाएगी, ठीक है। तो आप सभी अच्छे से तैयारी करिए। अगर आपका यहाँ टेट या फिर सी टेट क्वालिफाई है तो फिर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। और साथ ही जो भी बैक प्रशिक्षु है, सेकेंड सेमेस्टर डबल बैक या फिर थर्ड सेमेस्टर प्रशिक्षु, आप सभी भी अपनी परीक्षा की तैयारी करें, ठीक है, क्योंकि आपकी भी परीक्षा जो है अप्रैल में होनी है, पंद्रह अप्रैल के बाद। और उसके बाद फ्रेंड्स देखिए भर्ती इतनी जल्दी आने वाली है नहीं, आप सभी को भी पता है, ठीक है। थोड़ी देरी तो लगेगी ही, लेकिन आपको यहाँ बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है। आप सभी अपनी तैयारी करिए और जैसे ही अगर आप अपना बैक क्लियर करते हैं तो कोशिश की जाएगी परीक्षा नियामक पदाधिकारी के सामने अपनी बात रखी जाएगी कि जल्द से जल्द जो है फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम कंडक्ट कराएं ताकि हमारा सेमेस्टर कंप्लीट हो, ठीक है। बाकी टेट या फिर सी टेट तो आप ऑलरेडी क्लियर होंगे ही। अगर आप क्लियर नहीं हो पाया है इस बार आपका यूपी टेट, अभी तो यूपी टेट का रिजल्ट ही नहीं आया, अभी उसके बारे में भी बात करेंगे। सी टेट का मान लीजिए अगर आपके इस बार कुछ नंबरों से रह गया तो बिल्कुल भी यहाँ निराश नहीं होना है। आप देख सकते हैं जुलाई 2020 में मैंने पहले भी कहा था ज़्यादा से ज़्यादा भी देरी होता है तो अगस्त में जो है आपको सी टेट का फॉर्म देखने को मिल जाने वाला है। और रही बात भर्ती की, तो फ्रेंड्स 2024 आप सभी को याद होना चाहिए, हाल ही में आप सभी का लोकसभा का भी इलेक्शन होने वाला है, तो भर्तियां तो आप सभी को देखने को मिलेंगी ही। अगर आपको इसमें मौका नहीं मिला है तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपना सी टेट या फिर यूपी टेट क्लियर करिए, आपको हंड्रेड परसेंट मौका मिलने वाला है। तो बिल्कुल भी निराश मत होइए, आप अपनी तैयारी करिए अच्छे से, ठीक है। तो आई होप कि अब इसको लेकर आपके मन में कोई भी डाउट नहीं होगा। साथ ही फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यूपी टेट का जो रिजल्ट है, आपने देखा होगा शासन की तरफ से निलंबित किया गया है। अब कहा जा रहा है कि यूपी टेट का जो रिजल्ट है वो 25 तारीख के बाद आप सभी को देखने को मिल जाने वाला है, ठीक है। तो आई होप कि अब इसको लेकर आप सभी के मन में कि-, अ, कोई भी डाउट नहीं होगा। और रही बात डीएलएड 2019 बैच की, तो बिल्कुल आप सभी शामिल होंगे। अगर आप पास हैं या फिर फोर्थ सेमेस्टर में बैक है, ठीक है, तो क्लियर करेंगे तो बिल्कुल आप शामिल होंगे। बाकी जो भी बैक प्रशिक्षु हैं आप
चाहे कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ आए, बोर्ड्स हो या जेई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका सोल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें इन दीज थ्री इजी स्टेप्स। सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें। अपने फोन नंबर से ईजिली साइन अप कर लें। अपने क्वेश्चंस का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट करें और Filo आपको 60 सेकेंड्स में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा। आपके क्वेश्चन।
और जो भी बैक प्रशिक्षु हैं, आप सभी अपनी परीक्षा भी अच्छे से दीजिए, फोकस करिए। और जो भी आपकी क्लासेस हैं वो कल से कंटिन्यू रहेंगे, क्योंकि इस बीच त्यौहार आ गए थे, इस वजह से आपकी क्लासेस नहीं आ पाई, ठीक है। लेकिन कल से आप सभी को जो है डेली आप सभी की क्लासेस टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी, ठीक है। तो बस चैनल के साथ बन जाइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल के सदस्य बन जाइए, ताकि कोई भी अपडेट अगर यहाँ से प्रोवाइड की जाए तो आप सभी तक पहुँच सके। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.